हलो दोस्तों मैं मांसु पांडे आपका अपने यूट्यूब चनल गया इस ट्यार में एक बार फिर स्वागत करता हूं दोस्तों आसा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और आगे भी अच्छे रहेंगे आप लोग अपने बोर्ड एक्जाम यानि क्लास 10 और 12 और होगा चली हम लोग इस बीडियो के लांस तक बने रियेगा और हाँ दोस्तों इस वीडियो तक को अपने दोस्तों तक share करना ना बोलिएगा जिससे की सारे दोस्त आपके सारे दोस्त यह जान जाए कि OEMR Suite किस तरीके से आएगा और किस तरीके सेे exam में फिल करना है दोस्तों बहुत बार बच्चे क्या कर देखको OEMR Suite को exam में गलत फिल कर देते हैं जिसे बाद वो घबडा जाते हैं और उनके आगे के पेपर बेकार हो जाता है तो चलिए हम दो शुरू करते हैं दोस्तों यूपी बोर्ड ने अपने में वेफ साइट पर एक लिंक डाला हुआ इस लिंक क्या है आई हम देखते हैं आपको दिखाते हैं आप लोग दिख रहे होंगे यहाँ पर लिखा हुआ है वर्स 2023 की हाई स्कूल परिछा में प्रिवक्ती जाने वाले ओए अमार सीट का नमून आया मुझसे भरने है तू निर्देश यह आपका अपडेट है इसमें क्या-क्या है आई इसको देखते हैं हम लोग क्लिक करके कि क्या-क्या निर्देश दिया हुआ है आप लोग देख रहे हैं कि यह वर्स 2023 की हाई स्कूल बोर्ड परिच्छा में प्रते एक बीस अंकों के वास्तुनिष्ट प्रश्णों के उत्तर ओयमार सीट पर अंकित किया जाने के संबद में पुरू में निर्देश दिये जा च च्छनों की ग्री परिच्छा में ओयमार सीट पर परिच्छा आयुजित कराई जा चुकी है आप लोगों को पता हुए कि यह प्रेक्टिस नहीं कर पाएंगे फिर आपको यहां पर दिक्कत होगा तो आप इन सारी चीज़ों को जानने के लिए हमारे साथ बने रहें किस त बने रहें थे हम अपको समय समय पर देते रहते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लए और अपने दोस्तों तक शेयर करना न भूले आगे चलते हैं दोस्तों आगे हम बताते हैं कि इस बार हाई स्कूल के परिक्षा में वह यह मार सीट मिले का अच्छे इसका जो यह आ गया बावू दोस्तों आ गया आपके सामने आ गया ओया मार सीट भरने का तरीका किस तरीके से भरेंगे तो आप लोग खुब अच्छे से हमारे वीडियो को ध्यान से देखें दो और एक एक चीज को स्टेप बाई स्टेप करके समझे घबडाए नहीं आप लोग को दि होगा आपके हर जिला का एक कोड होता है वह आपको उसकुल में प्रयोष्पत्र पर लिखा होगा के अंदर कोड भी प्रयोष्पत्र पर लिखा होता है अनुक्रमांग भी आपके प्रयोष्पत्र पर लिखा होता है बीस है हर बीस है का बीस नंबर का कोशन आप समझन होग प्रेशन पप्र संख्या क्या होता है जो आपको कोश्चन में मिलता है उसके बगल में उपर प्रेश्चन पत्र संख्या करके लिखा होता है प्रश्ण पत्र नंबर करके लिखा होता है इसे वहां से लिख करके यहां पर फिल कर दिए आपको कुछ नहीं आता है तो चुप चाप एक्जाम में बैठे लेगा आपको जो क्लास में ड्यूटी करेंगे सर वो बता देंगे सब कुछ लेकिन एक बार इस वीडियो को देखके जरूर जाएगा इस वीडियो को नहीं देखते हैं तो सायद आपका 20 नंबर खतम हो जाएगा ठीक है तो 20 नंबर गवाना चाहता है या फिर उसको आसानी से पाना चाहते है तो वीडियो को पुरा ध्यान से देख ले इसको भरने का तरीका भी या बताया हुआ है ऐसा नहीं कि हाँ आदा अदा गोला कर दी और फिर चले आए घर में करो रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है आपको गोले अच्छे से करना है ठीक है नीचे बरने का सही तरीका बताया हुआ ह है यजो प्रोसेस अच्छे से बरना प्रोश करना सरम तो आप उसको फिल करने लिए या तो भूपर ले सकते हैं या तो ब्लैक पेन सकते हैं दोनों में से कोई एक के यूज कर सकते हैं ईस्ट्रक्षन लिखा राएगा ऐसा यहां पर blue pin से भर सकते हैं आगे चलते हैं नीचे लिखा हुआ है प्रश्ण उत्तर के चारो भी कल्प में से जो सही होगा उसमें गोले निर्दनसार भरा जाएगा जो भी उत्तर होगा पाला का C माली आपसों सही है आपका पाले नंबर का C नोगी सही है सी वाले अच्छे साथ जो क 120 के यहां पर कर देखा है तो अच्छे लिखा हो ता है यहां पर देखिए कि जरीर रिखा होता होता है A B C लिखा होता है हर प्रेश्पत्र आपना Azer होता है जो भी करके लिखा होता है यहां परएआ वรले को गोला कर दे及 खुट ही और बताया हुआ है ऐब है यहां पर यहां पर इे कर देकात ब्रक सब्सक्राइब उसी को नीचे घök आपको आगया होगा आगया होगा आगया करना है आपके चाहिए आपको द्यान देना है आगया चलते हैं निचे आते हैं बोर्ड आप हाई स्कूल इंट्रिमेटर परिष्छा हाई स्कूल परिष्छ दो रते इस ऊपर भी दिया हुआ था यहां से फार देना है आपको पीच मतलब फार के फेक मत दीजिएगा बीच से आराम से बीच से पार्ट से काटना है कहीं से नहीं जो कैची बना होगा वहां स इसको मिटा करके फिर दूसरा घणाा सकता है इसको दूसरा रंग कर दिया जा सकता है ऐसा नहीं आपको सिर्फ और सिर्फ कालीया पिर ब्लेक बालबी का ही उजज करना आव साधाने से बरना उसको पूरा इंस्ट्रक्शन ध्यान से पढ़ लीजिए ऐसा करता हूं दोस्ते लोग अच्छी से समझ गए होंगे और किस तरीके से आपको एक्जाम में जा करके अपना OEMR सीट फिल करना है क्लास 10 के बच्चों के लिए 12 के बच्चों के लिए 10 के बच्चों के लिए जब 16 फर्वरी से आपका एक्जाम सुरू हो जाएगा तो यह OEMR सीट मिलेगा तो देखके आपको घबलाना नहीं है आपको हमने अपने चैनल पर OEMR सीट दिखा दिया अच्छे से एक्जाम में हर इस कोश्चन को ध्यान से देखेंगे और इस OEMR सीट को फिल करेंगे दोस् प्रेट कर एक्जाम से भी समधित अप्डेट आ चुका है और भी मैं आपको दे दूंगा फिलाग इतना अप्डेट आपके लिए बहुत है आपकी OEMR सीट को देख करके निफिक्र हो जाईए और बोड एक्जाम के लिए त्यार हो जाईए मिलेंगे हम लोग ऐसे ही लेट